कॉइन बैलेंस आपके जैसे जैसे बढ़ते जाएंगे आपका यहाँ पे जो लेवल है वो भी आपका यहाँ पे बढ़ता चले जाएगा। अभी Gas Fees कितनी अरेंज करके रखनी पड़ेगी, तो Gas Fees आपको इथीरियम के अंदर रखनी है, टोन की ब्लॉकचेन पे काम नहीं करता है।
यहाँ पे
तो यहाँ पे तो स्वागत है वापस से Crypto Himan फैमिली के अंदर। एंड बेसिकली 26 अगस्त को यहाँ पे कई सारे लोगों ने डॉग्स का Airdrop क्लेम करा और बहुत ज्यादा प्रॉफिट भी बनाया। किन किन्हीं लोगों ने अपने बैंक अकाउंट में ले लिया, कुछ लोगों ने यहाँ पे होल्ड भी करा है। तो भाई ये तो सब ठीक है, लेकिन अब बात करने वाले हैं डॉग के बाद कौन सा यहाँ पे हमें Airdrop देखने को मिल सकता है जो डॉग से भी ज्यादा हमें प्रॉफिट दे सके, जिसकी लिस्टिंग डेट भी कंफर्म हो। अभी सारे के सारे मैंने हिंट दे दिए, आप गेस करो कौन है। तो वो है मीमीफाई। हाँ आप सही है, मीमीफाई की लिस्टिंग डेट भी यहाँ पे कंफर्म हो चुकी है। TGE की डेट जो टोकन जनरेशन इवेंट की डेट है वो भी 9 अक्टूबर यहाँ पे फिक्स हो चुकी है कि 9 अक्टूबर को वो लिस्ट होने वाला है। इसके अलावा बात करें तो आपको जैसे कि पता होगा कि मीमीफाई ने पहले से ही बोल रखा है कि 90% की सप्लाई, जैसे कि नोटकॉइन ने एक टाइम पे अपने कम्युनिटी के अंदर बांटी थी, 90% की सप्लाई वो अपनी कम्युनिटी के अंदर बांटेगा मीमीफाई। एंड आपको पता होगा मीमीफाई की टोटल सप्लाई जो है कि वो 10 बिलियन की है और 10 बिलियन का 90% होता है 9 बिलियन। इसके अलावा नो लॉकिंग पीरियड भी जैसे कि आपको पता होगा पिक्सल वर्स ने यहाँ पे 10% का विड्रॉल दिया था, 90% लॉक कर दिया था। यहाँ पे कोई भी लॉकिंग पीरियड नहीं होने वाला। जितना डॉक्स के अंदर आपने जैसे 100% आपका विड्रॉल मिला उसको आपने सेल आउट करके अपने बैंक अकाउंट में प्रॉफिट ले लिया होगा, ऐसे ही आपको यहाँ पे मीमीफाई के अंदर भी 100% का यहाँ पे विड्रॉल अवेलेबल हो जाएगा। सो इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं मीमीफाई के Criteria का कि यहाँ पे कॉइन बैलेंस ज्यादा जरूरी है या फिर हमारे पास लेवल ज्यादा जरूरी है, क्या मैंडेटरी है, क्या हमें ज्यादा बनाने रखना पड़ेगा जिससे कि हम ज्यादा Airdrop अपना एक्सपेक्ट कर सकें। एंड इसके अलावा बात करेंगे कि भाई जो ये Gas Fees का सिनेरियो है वो कितना यहाँ पे आपको देखने को मिल सकता है। जैसे कि आपको पता होगा टोन के Gas Fees यहाँ पे नहीं लगने वाली, यहाँ पे लीनियर चेन के ऊपर इथीरियम के कॉइन्स यहाँ पे लगने वाले हैं। तो कितना इथीरियम लगेगा एंड कहाँ आपको सेव करना, कहाँ पे आपको सेंड करना पड़ेगा और किस तरीके से रीअरेंज कर सकते हैं, आसानी से अरेंज कर सकते हैं Gas Fees को। तो साइड में मीमीफाई का बोट आपको देखने को मिल रहा है। कॉइन बैलेंस को कैसे बढ़ाएं, तो उसके लिए सबसे बेस्ट मेथड जो लगेगा, जो लगा मुझे वो यहाँ पे स्पिन का लगा। स्पिन पे आप क्लिक करोगे तो आपको कॉइन बैलेंस दिख जाएगा और यहाँ पे आपको स्पिन दिख जाएंगे। जितने भी आपके स्पिन है आप यहाँ पे अपनी जो स्पिन की स्पीड है वो यहाँ पे मैक्सिमम कर लेना। मैक्सिमम मतलब कि इन द सेंस जितने भी आपके यहाँ पे कॉइन्स है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे मैं 50 कर लूंगा तो मेरे पास 3 स्पिन ही चलेंगे। तो यहाँ पे मैं उसको स्पिन करके होल्ड पे क्लिक कर दूंगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके से कॉइन बैलेंस आपको मैक्स मिल जाता है, ठीक है ना, गुना हो जाता है 50 गुना। तो इस तरीके से मेरे कॉइन बैलेंस खत्म हो गए तो बंद हो जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पे कॉइन बैलेंस आपके जैसे जैसे बढ़ते जाएंगे आपका यहाँ पे जो लेवल है वो भी आपका यहाँ पे बढ़ता चले जाएगा। अभी यहाँ पे लेवल नहीं बढ़ेगा क्योंकि मेरे पास बहुत ज्यादा यहाँ पे कॉइन्स नहीं है। इसके अलावा बात करें तो यहाँ पे एक और प्रॉब्लम है कि यार इसके स्पिन जो है यहाँ पे खत्म हो जाते हैं, तो इसे कैसे बढ़ाया जाए। तो इसके लिए आप यहाँ पे 2 या 3 मेथड अपना सकते हैं। लाइक पहला तो अर्न के सेक्शन पे जाओगे तो आपको यहाँ पे टास्क देखने को मिल जाएंगे जिसमें आपके जो पावर है या कह सकते हैं एनर्जी है यहाँ पे आपकी फुलफिल हो जाएंगी, बढ़ जाएंगी और इसके एज वेल एज आपके कॉइन्स भी बढ़ जाएंगे। और मैंने बताया कॉइन्स बढ़ने के बाद आपका लेवल भी इंक्रीज हो जाएगा। इसके अलावा बात करें आप यहाँ पे रेफरल कर सकते हैं। बैक आऊंगा तो यहाँ पे इनवाइट पे क्लिक कर लेना और यहाँ पे अपने दोस्तों में शेयर कर लेना इसे। एक बात और बता दूं कि थ्री एक्स मतलब यहाँ पे हॉट सीजन चल रहा है तो रेफरल पे आपको तीन एक्स की गुना अर्निंग आपको हो रही है, तो यहाँ पे इससे बढ़िया टाइम नहीं होगा आपको इन्वाइट करने का। तो दोस्तों में जितना इन्वाइट कर सकते हैं इन्वाइट कर लेना, जिससे आपके जो कॉइन बैलेंस है एज वेल एज आपका लेवल दोनों इंक्रीज हो जाएगा। तो किन तरीके से आप यहाँ पे बैलेंस को बढ़ा सकते हैं, तो उसके लिए आप यहाँ पे बूस्टर पे क्लिक कर लेना। यहाँ पे क्लिक करने के बाद टैब बोट एक ऑप्शन है जिस पे आप क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे आपके जो कॉइन्स है वो यहाँ पे मिल जाएंगे। यहाँ पे क्लेम कर लेता हूँ मैं, चौंसठ हजार आठ सौ कॉइन्स मेरे यहाँ पे क्लेम हो गए। इसके बाद आप यहाँ पे सिंपली यहाँ से भी इसे क्लेम कर सकते हैं, यहाँ पे ऑप्शन आता है। एंड इसके अलावा अब यहाँ पे इसे दोबारा से टैप बॉट को यहाँ पे तीन बार मैंने कर लिया है। अब एक्टिव बोट पे जैसे ही क्लिक करूंगा आप यहाँ पे देख सकते हैं दोबारा से कॉइन बैलेंस कॉइन अर्न होना शुरू हो चुके हैं। चौंसठ हजार जैसे कंप्लीट हो जाएंगे तीन घंटे बाद मैं फिर से यहाँ पे क्लेम कर लूँ। और आपको क्लेरिफाई हो चुका है इस पॉइंट पे कि आपको कॉइन बैलेंस ये वाला और यहाँ पे आपको लेवल दोनों ही चीजें इंक्रीज करके रखनी पड़ेंगी। अब बात कर लेते हैं वॉलेट की। सो अब बात कर लेते हैं वॉलेट की कि बेसिकली वॉलेट के अंदर यहाँ पे आपको क्या क्या चीजें देखने को मिलेंगी। तो एयर ड्रॉप पे जैसे मैं क्लिक करूंगा वॉलेट के, तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा पहली बात लीनियर नेटवर्क का चेन है यहाँ पे, और यहाँ पे आपको सेटिंग का ऑप्शन मिल रहा है। सेटिंग पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे सीक्रेट फेज देखने को मिल जाएगा। इसे आपको सेव करके रख लेना, कॉपी टू क्लिप बोर्ड करके किसी भी नोटपैड में सेव कर लेना, या फिर इसे डायरी में हैंड रिटर्न नोट यहाँ पे सेव कर लेना, क्योंकि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है। पहली बात तो इसे किसी को शेयर नहीं करना है। दूसरी बात कि इसे अपने पास सेव रखना है। अगर आपके पास ये लॉस्ट हो जाता है तो आपकी सारी मेहनत जितनी भी आपने की है सारी बर्बाद हो जाएगी। आपके जो वॉलेट है दोबारा से एक्सेस नहीं कर पाओगे तो आपका जो वॉलेट है अकाउंट है वो सारा खराब ही हो जाएगा। आपको इथीरियम और मीमीफाई दो ऑप्शन मिल रहे हैं। इसके अंदर मीमीफाई में जैसी TGE की प्रोसेसिंग होगी, जैसे आपके कॉइन्स यहाँ पे रिसीव होंगे आपको, तो यहाँ पे आपको शो हो जाएंगे, जितने भी आपके डॉलर बनते हैं वो दिख जाएगा। आपको यहाँ पे विड्रॉ का ऑप्शन ऑन हो जाएगा। विड्रॉ करके आप किसी भी एक्सचेंज के अंदर इसे विड्रॉ ले सकते हैं जहाँ पे भी ये लिस्ट होगा। इसके अलावा बात करें तो यहाँ पे आपको Gas Fees कितनी अरेंज करके रखनी पड़ेगी, तो Gas Fees आपको इथीरियम के अंदर रखनी है। टोन की ब्लॉकचेन पे काम नहीं करता है तो यहाँ पे आपको टोन के अंदर यहाँ पे कोई भी Gas Fees अरेंज करने की जरूरत नहीं है। मीमीफाई की तरफ से खुद से ही क्लैरिफिकेशन है कि यहाँ पे दो डॉलर की मिनिमम आपको Gas Fees इथीरियम के अंदर रखनी पड़ेगी जो लीनियर चेन के ऊपर होगी। अब जैसे जैसे फ्यूचर के अंदर ये अपडेट देंगे मैं यहाँ पे आपको इसका ट्यूटोरियल भी करके दिखा दूंगा। लेकिन अब इसे अरेंज कहाँ से करें, तो से कई सारे लोगों ने डॉग्स का जो एयर ड्रॉप है वो यहाँ पे क्लेम करा है। अब बेसिकली आपने डॉग का एयर ड्रॉप जो क्लेम करा है उसे कन्वर्ट कर लिया होगा यूएसडीटी में, या फिर कई सारे लोग होल्ड भी कर रहे होंगे। तो मेरा राय ये रहेगी कि आप यहाँ पे हंड्रेड परसेंट अपना डॉग्स को सेल आउट करके प्रॉफिट मत बुक कर लेना, मतलब अपने बैंक अकाउंट में मत ले लेना। आप होल्ड कर रहे हो तो वेल एंड गुड है, लेकिन अगर आप यहाँ पे बैंक अकाउंट में ले लेते हो तो आपके पास कोई भी अमाउंट नहीं मिलेगा आपके, मतलब रहेगा आपके एक्सचेंज में। तो आप क्या करना, थोड़ा बहुत अमाउंट लाइक पांच से दस डॉलर या फिर दो तीन डॉलर का भी मिनिमम आप यहाँ पे अमाउंट कंटेन कर लेना डॉग्स का, उसे यूएसडीटी में कन्वर्ट करके इथीरियम में बाय कर लेना कॉइन्स को। और इथीरियम में बाय करके इधर आप यहाँ पे जब भी मैं फ्यूचर के अंदर अपडेट दे दूंगा या फिर आपकी Gas Fees आप अरेंज अभी भी कर सकते हैं, अभी भी रख सकते हैं, तो इथीरियम के कॉइन्स को मिनिमम दो डॉलर यहाँ पे सेंड कर लेना, जिससे कि आप यहाँ पे आपकी जो Gas Fees है वो यहाँ पे अरेंज रहे। आपको डिपॉजिट पे जाना है और यहाँ पे आपको इस वाले एड्रेस पे इथीरियम की लीनियर चेन के ऊपर इसे सेंड कर लेना है। फ्यूचर में अगर आप चाहेंगे तो मैं इस पे एक डेडिकेटेड वीडियो भी बना दूंगा कि आपको किस तरीके से Gas Fees को डिपॉजिट करना है अपने मीमीफाई अकाउंट में। सो समरी is the video कि आपको कॉइन बैलेंस और यहाँ पे लेवल दोनों ही मेंटेन करके रखना पड़ेगा। वॉलेट के अंदर अपनी दो डॉलर की Gas Fees को अरेंज करने के लिए अपने सारे डॉग्स को सेल मत कर देना, कुछ डॉग्स यहाँ पे बचा लेना, जिससे कि आप यहाँ पे और आने वाले फ्यूचर के अंदर जो एयरड्रॉप्स हैं उसके अंदर Gas Fees का अरेंजमेंट कर सकें। अगर आपने इसकी अर्निंग अभी तक शुरू ही नहीं किया तो यहाँ पे टेलीग्राम का नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, उस पर जैसे आप क्लिक करोगे आपको मीमीफाई का बोट मिल जाएगा, वहां से आप डायरेक्टली इसे ज्वाइन कर सकते हैं। एंड अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे प्रेस कर लेना, जिससे मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay tune, thank you.